Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT। दोस्तों, ठंड, ठिठुरन और मौसम में नमी दोस्तों बढ़ रही है। ठंड का जैसे स्वागत किया जाता है, वैसे प्राण और जीवन की रक्षा के लिए ठंड से बचने के लिए उपाय भी ज़रूरी हैं। गरीब, यतीम, बेसहारा लोगों के लिए ठंड जानलेवा है। साथ ही साथ जो असावधान हैं, जो उदासीन हैं, जो शिथिल हैं, थोड़ी सी भी लापरवाही उनके लिए जानलेवा साबित हो सकती है। दोस्तों, नई दिल्ली से मौसम विभाग ने ठंड का अलर्ट जारी कर दिया है। इन राज्यों में ठंडी पड़ने की पूरे के पूरे आसार हैं। आने वाले 24 घंटे दोस्तों भारी पड़ सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इन राज्यों में शीतलहर और बारिश की चेतावनी आई है। आइए पूरी खबर दोस्तों पढ़ते हैं। पहाड़ों पर हुई बर्फबारी के बाद वहां से आ रही हवाओं ने उत्तर भारत में ठिठुरन बढ़ा दी है। बात करें तो पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के अलावा मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भी तापमान में कमी आई है। अगले 24 घंटे का मौसम का पूर्वानुमान की बात करते हैं। मौसम एजेंसी स्काईमेट वेदर डिपार्टमेंट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के दक्षिणी हिस्सों में एक या दो बार भारी बारिश रेन के साथ हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। दक्षिण आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में हल्की बारिश रेन हो सकती है। तीव्रता धीरे धीरे बढ़ेगी और 20 से 22 दिसंबर के बीच तमिलनाडु में हल्की से मध्यम बारिश रेन हो सकती है और कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। 20 से 22 दिसंबर के बीच दक्षिण आंध्र प्रदेश में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। केरल में 21 दिसंबर से हल्की बारिश रेन हो सकती है। हिमाचल प्रदेश और पंजाब के कुछ हिस्सों में घना कोहरा छा सकता है। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा के कुछ हिस्सों और उत्तरी राजस्थान में एक या दो स्थानों पर शीतलहर की स्थिति रहने की संभावना है। तो दोस्तों, ये रही मौसम की फोरकास्टिंग। और जैसे कि आप देख रहे हैं, उत्तरी भारत में भी मौसम दोस्तों अपनी करवट बदल रहा है। ठंड धीमे धीमे पड़ रही है, चूँकि दोपहर में धूप निकल आती है, इसलिए ठंड के आसार उस रूप में उतने विकराल नहीं हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.